हेलो फ्रेंड्स, आज अभी एक क्वेश्चन पढ़ रहा था कि Canehandling के बारे में। जैसे Canehandling सिस्टम जो होता है, अपने पास में दो होते हैं, ट्रक टिपलर और केन अनलोडर। तो इसमें एक ऐसे क्वेश्चन आया, हमने कहा ये आप लोग को शेयर किया जाए। तो पढ़ रहे थे तो ये लिखा हुआ था कि जैसे मान लिया अपना ढाई हज़ार टी सी डी का प्लांट है या पाँच हज़ार टी सी डी का प्लांट है, तो इकोनॉमिक डिवाइस मतलब कितने आप अनलोडर लगाओगे। एक चीज़ ये भी होता है ना कि अब मान लिया आपके यहाँ आठ हज़ार टी सी डी का प्लांट है या दस हज़ार टी सी डी का प्लांट है, तो नंबर ऑफ अनलोडर कितने रिक्वायरमेंट होंगे, ये भी जानना देखिए बहुत ज़रूरी है। ये सेल्फ की नॉलेज के लिए है कि हाँ कोई कहीं बात हुई, इतने का प्लांट है, तो तुरंत हो जाएगा कि हाँ Canehandling डिवाइस के लिए भाई यहाँ इतने का ट्रैक्टर लगा होगा, एक पचास टन का लगा होगा और लगभग में तुम्हारे यहाँ चार अनलोडर लगे होंगे। इस टाइप से एक व्यू दिमाग में बनना चाहिए। तो उसी का जिक्र कर रहे थे आज, थोड़ा क्वेश्चन हमें सही सा लगा, हमने कहा आपको शेयर करें। तो होता क्या है, जैसे ढाई हज़ार टी सी डी के प्लांट के लिए अभी यहाँ पर हमारे पास में लिखा हुआ तो इसलिए ढाई ही लिया है, एक बार पाँच भी लिया हुआ। आप अपने यहाँ का कैपेसिटी लेके एक बार कैलकुलेट करके देखिए और थोड़ा ऑब्जर्व भी करिए उसको। अभी बताते हैं क्या चीज़ ऑब्जर्व करने का है उसमें। अब मान लिया आपके पास में अनलोडर है और आप हंड्रेड परसेंट गन्ना जो है अनलोड कर रहे हैं ग्रैब से, आपके पास में ट्रक टिपलर नहीं है, ठीक, चूँकि ढाई हज़ार टी सी डी का प्लांट है, बाईस से कर दिया, वैसे अब तो चौबीस से करते हैं, लेकिन किताबों में बाईस दिया हुआ है इसलिए हमने बाईस ही लिखा हुआ है। लगभग में एक सौ पंद्रह टी सी एच आया। अब एक सौ पंद्रह टन गन्ना आपको टोटल ग्रैब से, ग्रैब भी दो प्रकार के होते हैं, अभी आगे बताते हैं। ये देखिए, मैकेनिकल ग्रैब और हाइड्रोलिक ग्रैब। मैकेनिकल ग्रैब की कैपेसिटी होती है चालीस से पचास टन प्रति घंटा, जितना गन्ना वो अनलोड कर सकता है। और हाइड्रोलिक वाला होता है साठ से अस्सी टन पर आवर इसकी कैपेसिटी होती है। ठीक, इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब केवल एक सौ पंद्रह टन हमें गन्ना अनलोड करना है। यदि आपके यहाँ मैकेनिकल ग्रैब लगा हुआ है तो चालीस से पचास होगा, इससे आप भाग कर देंगे सीधे आ जाएगा। हाइड्रोलिक है तो साठ से अस्सी होता है, सत्तर या अस्सी से भाग कर दें लगभग में निकल जाएगा। ठीक है, दो लगेंगे तीन लगेंगे।
ये तो हो जाता है केवल यहीं से ही आपको मालूम चल जाएगा कि कितना अनलोडर की रिक्वायरमेंट है। लेकिन आगे इसमें और कुछ दिया हुआ था, उसको पढ़ रहे थे हम। जैसे किसी क्वेश्चन को उठाया जाए और 100 percent cane unloading by mechanical grab, मान लिया मैकेनिकल ग्रैब लगा हुआ है और कैपेसिटी ऑफ मैकेनिकल ग्रैब 50 टन प्रति घंटा, ये जो दिया हुआ 40 से 50, 50 टन प्रति घंटा। अनलोडिंग कैपेसिटी कितनी होती है, ढाई टन प्रति टिप, मतलब एक बार में ढाई टन ही गन्ना उठा रहा है सपोज। तो नंबर ऑफ टिप्स इसको कितने करने होंगे, इस 50 टन को अनलोड करने के लिए उसको 20 बार उठाना पड़ेगा, तभी तो 50 टन अनलोड कर पाएगा वो। 20 बार ग्रैब मूवमेंट होगी, पकड़ेगा, केन कैरियर में डालेगा गन्ना, दोबारा करेगा, मतलब एक घंटे में 20 बार, ठीक, ये ढाई टन प्रति टिप होता है। तो, तो इसके लिए है क्या, मतलब 60 मिनट में 20 टिप्स, वही एक घंटे में 20 टिप्स, तो एक टिप को करने के लिए उसके पास में 3 मिनट का समय है। ये असल बात इसलिए निकाल के तुम्हें और आप लोगों को बताते हैं कि इसी से ही आपके जो ट्राली पर गियर लगे हुए हैं, हाइड्रोलिक ग्रैब पर होती है, स्पीड का होता है, इन्हीं सबको लेकर ही कैलकुलेट करके उसकी डिजाइन की जाती है। क्यों? इतने मिनट में यदि वो पूरी अपनी टिप्स को नहीं कंप्लीट कर पाएगा तो टोटल इतना गन्ना अनलोड नहीं कर पाएगा। तो इन सब चीज़ों को काउंट करके उसकी डिज़ाइन की जाती है। हम डिज़ाइन पे नहीं जाएंगे, लेकिन ये टिप्स निकाले जाते हैं कि इतना हमें गन्ना अनलोड करना है तो इसको कितनी बार मूवमेंट देना पड़ेगा। तो उसका जो एल टी है, सी टी है, होस्ट जो मोशन होते हैं, छः मोशन होते हैं ना, एक तो लॉन्ग ट्रेवल होगा एल टी, सी टी होगा क्रॉस ट्रेवल होगा, होस्ट होता है अप एंड डाउन का। हम्म? तो उस हिसाब से करके इसको, ये तो उसके लिए है, डिज़ाइन के लिए है, केवल हम आपको बता रहे हैं कि नंबर ऑफ अनलोडर के लिए। अब, अब ये देखिए 115 टी सी एच का प्लांट, तो सीधे 50 से भाग कर दिया, 2.3 मतलब नंबर ऑफ अनलोडर रिक्वायर्ड 3। ठीक है, ये टिप्स वगैरह की भी आपको जानकारी होनी चाहिए, इसलिए इसमें लिखा हुआ है, क्योंकि इसी स्पीड से ही डिजाइन होती है। ठीक है, अब चलिए लेते हैं 5000 टी सी डी प्लांट के लिए। अब उसमें एक ये चीज़ आती है, 60% केन जो हो रहा है अनलोड कर रहे हैं मैकेनिकल ग्रैब से, और 40% केन अनलोड कर रहे हैं ट्रक टिपलर से। वहाँ पर ट्रक टिपलर नहीं था, यहाँ ट्रक टिपलर है।
तो उसकी कैपेसिटी होती है ट्रक टिपलर की कितना होगा, साठ परसेंट गन्ना के लिए सीधी सीधी सी बात है, आपको पाँच हज़ार के पहले टी सी एच निकाल दिए, दो सौ सत्ताईस, सिक्सटी परसेंट आपको ग्रैब से एक सौ छत्तीस टन प्रति घंटे अनलोड करना है। तो सीधी सी बात है, जैसे पिछले वाले में किया था, डिवाइड कर देंगे। देखिए वही बीस काउंट वही वाला करके वही पूरा किया हुआ है, फिफ्टी से डिवाइड किया, तीन अनलोडर आ गए, तो एक सौ छत्तीस टन गन्ना आपका अनलोड हो गया। अब बचता कितना है, नाइन्टी वन टन। तो होता क्या है, जो ट्रक टिपलर होता है लगभग में यदि आप कभी भी ऑब्जर्व करें तो बारह से तेरह मिनट एक ट्रक को खाली करने में और दूसरे को ही स्टार्ट करने में लगता है। ठीक है, तो एक घंटे में एवरेज चार से पाँच ही ट्रक आते हैं और एक ट्रक में गन्ना जो है लगभग में एक सौ अस्सी कुंटल मतलब अट्ठारह टन के लगभग में होता है। तो अट्ठारह को यदि पाँच ट्रक कर रहे हैं तो नाइन्टी, नाइन्टी वन टन है, तो लगभग में पाँच टन गन्ना, ये नाइन्टी टन जो गन्ना पाँच बार करता है लगभग में एक घंटे में तेरह से चौदह मिनट का एवरेज आता है। तो उसकी कैपेसिटी आप पचास टन का ले लीजिए, एक सौ अस्सी टन का लगभग गन्ना आता है तो नाइन्टी टन यहाँ से हमारा हो जाता है, चार से पाँच ट्रक का एवरेज आता है। ठीक है, तो एक ट्रक टिपलर हो गया और तीन हो गए अनलोडर। तो ये थोड़ी सी जानकारी यही देनी थी कि सीधा आप टी सी एच निकाल लें। टी सी एच निकालने के बाद में जो प्लांट का मतलब टी सी एच हो जाएगा और अनलोडर का आपको मालूम है, ये चीज़ हमेशा याद रखिए कि मैकेनिकल ग्रैब यदि आपका लगा है तो इतना टन ही देगा, इसका इतना टन देगा। सीधा डिवाइड कर देंगे कि तो आपको ये मालूम चल जाएगा कि अनलोडर की आवश्यकता प्लांट में कितनी है, दो की ज़रूरत है, तीन की ज़रूरत है। ठीक है, उसके साथ में ट्रक टिपलर लगा हुआ तो अनलोडर की कम की आवश्यकता होगी। ठीक, तो यही थोड़ा सा शेयर करना था, हमने कहा कि आपको बताया जाए। छोटी सी चीज़ है लेकिन दिमाग में हमेशा रहना चाहिए। ठीक है, इसलिए आपको शेयर किया। हमारा वीडियो अच्छा लगा please like share and subscribe करें और ऐसे पढ़ते रहिए, कुछ ना कुछ रोज़ मिलता ही रहेगा। Thank you.